Hello friend, welcome to my channel. मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अमित कुमार सिंह। आज मैं आपको एक नंबर वन कंपनी बताऊंगा जिसमें आपका पैसा बहुत ही तेजी से बन सकता है। ये कंपनी आप लोग को एल्कल एनवेंस जैसा रिटर्न बना के दे सकता है, DIXON TECHNOLOGY जैसा रिटर्न बना के दे सकता है, INDIAMART के जैसा रिटर्न बना के दे सकता है। हर साल इस कंपनी में आपका पैसा आराम से डबल होगा। मिड कैप और स्मॉल कैप की कंपनी में तेजी रही, ऑटो सेक्टर की कंपनी में तेजी रही, तो ये कंपनी साल में 200, 300, 400% का रिटर्न बना के दे सकता है। ये एक बिगेस्ट मल्टी बैगर स्टॉक है, तो आप लोग इस कंपनी पैसा लगाइएगा और जो भी पैसा लगाइएगा वो वेल्थ क्रिएशन के लिए पच्चीस पचास हजार रुपये भी लगा के छोड़ देते हो 10-15 सालों के लिए, 5 सालों के लिए, तो आप एक दिन बहुत बड़ा पैसा बना लोगे। 2021 खत्म होते होते निफ्टी 20-21 हजार का हो जाएगा, तो आप लोग पैसा लगाइए, हर गिरावट में खरीदिए, नहीं तो फिर से आपका ट्रेन छूटेगा। बुल मार्केट में बड़ा करेक्शन कभी भी नहीं होता है। आपको ऐसा लगेगा कि बड़ा करेक्शन होने वाला है, लेकिन होगा ही नहीं। अगर ये बुल मार्केट नहीं रहता तो अब तक निफ्टी ग्यारह बारह हजार का हो जाता, लेकिन भैया ये बुल मार्केट है। 8000 से मैं चिल्ला चिल्ला के बोल रहा हूँ कि ये बुल मार्केट है और ये जो बुल मार्केट है वो डेढ़ सालों तक चलेगा। मेरा 10,800 का टारगेट, 13,000 का टारगेट, 15,000 का टारगेट अचीव हो चुका है, 16,000 का भी टारगेट अचीव होगा और 20-21 हजार का भी टारगेट अचीव होगा। बैंक निफ्टी एक से डेढ़ साल में 45,000 का हो जाएगा और बैंक निफ्टी में कभी भी 10,000 पॉइंट की तेजी हो सकती है। तो आप लोग बैंकिंग सेक्टर की कंपनी पैसा लगाइए, एनबीएफसी कंपनी पैसा लगाइए। आपका अगर स्टॉक सिलेक्शन बढ़िया है तो आप लॉन्ग टर्म में पैसा बनाओगे ही। जो क्वालिटी कंपनी है भाई वो सालों से रिटर्न बना के देते आ रही है। जो लोग डर के माहौल में पैसा लगाते हैं पैसा उन्हीं का बनता है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो पूरा पोर्टफोलियो ही बेच दिए कोरोना वायरस की वजह से। तो देखो भाई, कोरोना वायरस आज है, डेढ़ साल बाद बिल्कुल भी नहीं रहेगा, लेकिन मार्केट रहेगा। बजाज फाइनेंस जैसी कंपनी रहेंगी, BERGER PAINT जैसी कंपनी रहेंगी, ALKYL AMINES जैसी कंपनी रहेंगी। सबसे पहले मैं इसका कहता हूं और आप लोग भी किसी भी कंपनी में पोजीशन बनाने से पहले एक और उसका फाइनेंशियल कंडीशन के बारे में पता कीजिएगा, कंपनी के धंधे के बारे में पता कीजिएगा। अगर भाई उस कंपनी का धंधा अच्छा है, बिजनेस मॉडल बढ़िया है, उनकी प्रोडक्ट अच्छी, उनकी सर्विसेज अच्छी, तभी जाके वो कंपनी लगातार रिटर्न बना के दे सकता है। और इसी टाइप की कंपनी में आपको कंपाउंडिंग का फायदा मिलेगा। तो देखो नेट सेल टर्नओवर सितंबर 19 में था वो एक हजार इकहत्तर पॉइंट नाइनटीन था सितंबर 19 में, और सितंबर 20 में देख लो एक हजार पाँच सौ अठहत्तर पॉइंट सेवेंटी सिक्स हो चुका है। तो देख सकते हो बहुत ही बढ़िया इसका नेट सेल टर्नओवर है। क्वार्टर टू क्वार्टर वाइज एक हजार इकहत्तर से पंद्रह सौ अठहत्तर हो चुका है। टोटल इनकम देख लो, टोटल इनकम भी इसका शानदार है क्वार्टर टू क्वार्टर वाइज। सितंबर 19 में जो टोटल इनकम था वो एक हजार एक सौ इक्यावन पॉइंट नाइन्टी थ्री था सितंबर 19 में, और सितंबर 20 में देख लो एक हजार पाँच सौ पॉइंट हो चुका है। तो भैया मुझे इसका net sale, total income quarter to quarter बहुत ही अच्छे दिखाई दे रहे हैं। आप खुद भी अपने स्क्रीन पे देख सकते हो। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देख लो, ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी इसका शानदार है क्वार्टर टू क्वार्टर वाइज। सितंबर 19 में जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट था वो 267.48 था सितंबर 19 में, और सितंबर 20 में देख लो 536.71 हो चुका है। तो देख सकते हो बहुत ही बढ़िया इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट है क्वार्टर टू क्वार्टर वाइज 267 से 536 हो चुका है। एबिटा देख लो भाई, एबिटा भी इसका शानदार है क्वार्टर टू क्वार्टर वाइज। सितंबर 19 में जो एबिटा था वो 348.22 था सितंबर 19 में, और सितंबर 20 में देख लो 555.09 हो चुका है। तो देख सकते हो बहुत ही बढ़िया इसका एबिटा है क्वार्टर टू क्वार्टर वाइज 348 से 555 हो चुका है। तो भैया मुझे इसका operating profit EBITDA quarter to quarter बहुत ही अच्छे दिखाई दे रहे हैं। प्रॉफिट एंड लॉस पर देख लो, profit and loss for year इसका शानदार है क्वार्टर टू क्वार्टर वाइज। सितंबर 19 में जो profit and loss for year था वो दो सौ इक्यानवे था, और सितंबर 20 में देख लो 339.48 हो चुका है। तो भैया ये भी शानदार है profit and loss for year भी। रिपोर्टेड पैट देख लो भाई, रिपोर्टेड पैट भी इसका शानदार है क्वार्टर टू क्वार्टर वाइज। सितंबर 19 में जो पैट था वो दो सौ इक्यानवे था सितंबर 19 में, और सितंबर 20 में देख लो 339.48 हो चुका है। तो भैया ये भी शानदार है रिपोर्टेड पैट भी। तो भैया इस कंपनी का नाम है बालकृष्ण इंडस्ट्री। ये जो कंपनी है वो टायर बनाती है और बहुत कम ऐसी कंपनी है भाई जो इस तरह के टायर बनाती है, और ये एक प्रॉफिटेबल बिजनेस है। एग्रीकल्चर, इंडस्ट्रियल, ओटीआर, एग्रीकल्चर पे मैं क्लिक करके भी दिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो tractor, heavy power tractor, small tractor, two W D tractor, compact utility tractor, harvester, OTR में भी आपको दिखा देता हूँ, डंपर लोडर। तो आप लोग इस कंपनी में पैसा लगाइए, मुझे लगता है कि इस कंपनी में आपका पैसा बनेगा। बहुत कम ऐसी कंपनी है जो इस टाइप की गाड़ियों के लिए, मशीन के लिए टायर बनाती है। तो आप लोग इस कंपनी में पैसा लगाइए और खरीद के भूल जाइए। बालकृष्ण इंडस्ट्री में पैसा बनना तय है और ये कंपनी सालों से रिटर्न बना के देते आ रही है। ऐसा नहीं है कि आज रिटर्न बना के दे रही है। और जब ये स्टॉक नहीं चले तो और भी पैसा लगाइए। कभी-कभी ऐसा होता है कि अच्छी अच्छी कंपनी का शेयर भी 2-3 साल बिल्कुल भी नहीं चलते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि खराब कंपनी है। इन्फोसिस जैसी कंपनी भी 6-8 महीना 10 महीना बिल्कुल भी नहीं चलते हैं, लेकिन जब चलते हैं तो सीधे डबल हो जाते हैं। तो जो अच्छी कंपनी रहती है भाई ना, उसमें आपका पैसा बनता ही है। मैं क्यों बोलता हूँ कि आप लोग बैलेंस शीट देख के पैसा लगाइए। अगर आप बैलेंस शीट देख के पैसा लगाओगे ना तो आपको डर कभी भी नहीं लगेगा। और कंपनी प्रॉफिट कमा रही है तो आज न कल वो रिटर्न बना के देंगी ही। बालकृष्ण इंडस्ट्री में पहले भी कई बार वीडियो बना चुका हूँ, आप लोग अगर मेरे पुराने व्यूअर होंगे तो पता होगा मैं भैया इस कंपनी पे वीडियो बनाते रहता हूँ। आप लोग को मैं वीडियो भी दिखाना चाहूँगा। तो ये वीडियो मैं 5 जून उन्नीस को बनाया था। यहाँ पे आप थंबनेल में देख सकते हो क्या लिखा हुआ है, नेक्स्ट एमआरएफ बनेगा, धीरे धीरे खरीदते रहो, प्रॉफिट का सुल्तान बनेगा, खरीदो और भूल जाओ। तो जी हाँ, बालकृष्ण इंडस्ट्री एक ऐसी कंपनी है जिसमें आप लोग पैसा लगा के भूल जाओ, और जब ये स्टॉक नहीं चलता है भाई तो और भी पैसा लगाना। ये सब कंपनी कभी भी ख़त्म नहीं होंगी। किस प्राइस से वीडियो बनाया था आप लोग को मैं वीडियो प्ले करके भी दिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो सात सौ पंचानवे रुपये के प्राइस से बनाया था पाँच जून दो हज़ार उन्नीस को। उस समय भैया ये स्टॉक चल नहीं रहे थे, आप लोग को पता होगा ही, आप लोग काफ़ी परेशान हो रहे थे। कई लोग कमेंट भी करते थे कि बालकृष्ण इंडस्ट्री कब चलेगा, बालकृष्ण इंडस्ट्री कब चलेगा, मिंडा इंडस्ट्री कब चलेगा, मिंडा इंडस्ट्री कब चलेगा। और अभी इस कंपनी का क्या प्राइस चल रहा है वो भी मैं दिखाना चाहूँगा। तो अभी इस कंपनी का प्राइस जो चल रहा है वो अट्ठारह सौ अट्ठारह रुपया और लाइफ टाइम हाई है अट्ठारह सौ पचहत्तर रुपया। तो सात सौ पंचानवे रुपये से ये स्टॉक अट्ठारह सौ पचहत्तर रुपये तक गया था और अभी आपको अट्ठारह सौ उन्नीस रुपये के प्राइस से मिल रहा है। बहुत जल्द शेयर का दाम चार पाँच हज़ार भी होने वाला है। तो अगर आप लोग बालकृष्ण इंडस्ट्री में पैसा लगा के रखे हैं, मिंडा इंडस्ट्री में पैसा लगा के रखे हैं, तो भैया बेचिएगा मत, रखे रहिएगा। जब कंपनी अच्छी है तो चलेगा। ऐसा कभी नहीं होता है कि सभी स्टॉक एक साथ चलेंगे। आप अगर ऐसा सोचते हो तो आपसे पैसा कभी नहीं बनेगा। कभी एल एन टी इन्फोटेक चलेगा, तो कभी बजाज फाइनेंस चलेगा, तो कभी DEEPAK NITRITE चलेगा, और जो चलेगा ना वो चलता ही रहेगा। DEEPAK NITRITE पे मैं जब फर्स्ट टाइम 160, 170 पे वीडियो बनाया था, उस समय स्टॉक बिल्कुल भी नहीं चल रहे थे, लेकिन जैसे ही स्टॉक 300 को क्रॉस किया उसके बाद आग लग गया। DIXON TECHNOLOGY पे मैं जब फर्स्ट टाइम वीडियो बनाया था चार हज़ार रुपये पे, उस समय स्टॉक बिल्कुल भी नहीं चल रहे थे, लेकिन आप लोग को पता है ही कि DIXON TECHNOLOGY जब चलना स्टार्ट किया तो बीस हज़ार का हो गया और अभी भी चल रहा है।
कुछ दिन पहले भाई मैं पेड सर्विस स्टार्ट किया हूँ, जिनको भी पोर्टफोलियो क्रिएट करवाना है वो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे Contact Number दे रखा हूँ। टेलीग्राम ज्वाइन करना चाहते हैं तो टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा भाई आपको अच्छा से अच्छा पोर्टफोलियो बना के देने का। कांटेक्ट कीजिए मुझसे, पेड सर्विस चाहिए तो।
बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि मैं INDIAMART साढ़े आठ हज़ार रुपये के प्राइस में ख़रीदा हूँ, एफएल इंडिया छः हज़ार रुपये के प्राइस में ख़रीदा हूँ, मेरे बाइंग प्राइस से नीचे आ गए, अब मैं क्या करूँ। तो भाई देखो, जो कंपनी साल में 200-300% रन बना के दे चुकी है, अगर उस कंपनी में थोड़ा सा करेक्शन हो जाता है तो आपको डरना नहीं चाहिए। एल्कल माइन जैसी कंपनी में अगर थोड़ा सा करेक्शन हो जाता है तो आपको डरना नहीं चाहिए। INDIAMART zero debt free company है, पैसा बनेगा। एफएल इंडिया में पैसा बनेगा, एल्कल माइंस में पैसा बनेगा। ये सभी स्टॉक और भी ऊपर जाएंगे, यहाँ से भी 200-300% का रिटर्न बना के देंगे। एल्कल माइंस बीस हज़ार का भी हो जाएगा, INDIAMART बीस पच्चीस हज़ार का भी हो जाएगा, एफएल इंडिया पंद्रह सोलह हज़ार का भी हो जाएगा। तो आप लोग डरिए मत, रखे रहिए और बजाज फाइनेंस से पैसा लगाइए। ये स्टॉक बहुत जल्द साढ़े सात हज़ार का होने वाला है।
निफ्टी अगर अट्ठारह हज़ार का होगा तो बजाज फाइनेंस साढ़े सात हज़ार, आठ हज़ार, नौ हज़ार का हो जाएगा। और नौ हज़ार का होगा आप लोग तब भी मत बेचिएगा। दस हज़ार का होगा बजाज फाइनेंस तब भी मत बेचिएगा। बीस हज़ार का होगा बजाज फाइनेंस तब भी मत बेचिएगा। इसको तो भैया बेचना ही नहीं है। मैं भी अगर चार पाँच साल पहले, छः साल पहले बेच देता ना तो आज मैं वहीं पे रहता। तो आप बेच के कभी बड़ा पैसा नहीं बना सकते हो। जो कंपनी चलती है ना वो चलता ही रहती है। एल्कल जैसी कंपनी चल रही है ना तो चल ही रही है, रुक नहीं रही है। DEEPAK NITRITE जैसी कंपनी चल रही है ना तो चल ही रही है, रुक नहीं रही है। लेकिन आप लोग तो प्रॉफिट बुक करके निकल जाते हो, पचास सौ परसेंट लेके निकल जाते हो। बड़ा पैसा बनाना है तो खरीद के भूल जाओ, कोई एक कंपनी भी चल गई तो आप बहुत बड़ा पैसा बना लोगे। बालकृष्ण इंडस्ट्री 20 सालों में कितना रिटर्न बना के दिया है आप यहाँ पे देख सकते हो, एक लाख पैंतीस हजार तीन सौ अट्ठाईस परसेंट रिटर्न बना के दिया है। और ये रातों रात भैया रिटर्न नहीं बना है, 20 साल लगे हैं, 20 साल। बजाज फाइनेंस भी 20 सालों में एक लाख परसेंट रिटर्न बना के दिया है और इससे ज़्यादा रिटर्न बना के दिया है भाई। समय के साथ साथ रिटर्न कमते रहता है।
Demat अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो लिंक आप लोग को वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ZERODHA और UPSTOCK का। UPSTOCK में Demat अकाउंट ओपन करना बिल्कुल ही फ्री है, कोई भी चार्जेस आपको नहीं लगेंगे। जो भी लोग मेरे लिंक से Demat अकाउंट ओपन कराएंगे उनको इंटरडे टिप्स फ्री में दिया जाएगा। अगर फिर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। पहले से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल बटन प्रेस करना, बेल बटन प्रेस नहीं करोगे तो मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को मिल नहीं पाएगा। आप लोग क्वालिटी कंपनी पैसा लगाएं तभी जाके आपका पैसा बनेगा लॉन्ग टर्म में। धन्यवाद।